दोस्तों T20 वर्ल्ड कप के समाप्त होने के बाद टीम इंडिया जिम्बाब्वे दौरे पर गई है। आपको बता दें कि भारतीय टीम जिम्बाब्वे दौरे पर तीन T20 मैचों की सीरीज खेलेगी, जहां पर पहला T20 मुकाबला कल शाम को चार बजकर तीस मिनट पर खेला जाएगा। आपको बता दें कि इस मुकाबले के शुरू होने से कुछ ही घंटे पहले टीम इंडिया के कप्तान बनते ही Shubhman Gill ने भारतीय टीम की खतरनाक Playing 11 का ऐलान कर दिया है। और दोस्तों, इस पहले T20 मुकाबले के शुरू होने से पहले ही कप्तान Shubhman Gill ने टीम इंडिया की Playing 11 में तीन तीन खतरनाक खिलाड़ियों की वापसी करा दी है। और इस पहले T20 मुकाबले से भारतीय टीम में खेल रहे फ्लॉप चल रहे खिलाड़ियों को पूरी तरह से बाहर का रास्ता दिखा दिया है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि भारतीय टीम के कप्तान Shubhman Gill ने जिम्बाब्वे के खिलाफ होने वाले पहले T20 मुकाबले में टीम इंडिया की Playing 11 में कौन-कौन से खतरनाक खिलाड़ियों की वापसी कराई है और कौन-कौन से फ्लॉप खिलाड़ियों को बाहर का रास्ता दिखा दिया है। और दोस्तों, जिम्बाब्वे के खिलाफ पहले T20 मुकाबले में आखिर कैसी होने वाली है भारतीय टीम की मजबूत Playing 11. दोस्तों, पूरी जानकारी आज के इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं, इसलिए दोस्तों इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और दोस्तों, अगर आप भी टीम इंडिया के वर्ल्ड कप जीतने से खुश हो तो हमारी इस वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, आज की इस बेहतरीन वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, भारत और जिम्बाब्वे के बीच में होने वाले पहले T20 मुकाबले में अगर जिम्बाब्वे के खिलाफ टीम इंडिया की Playing 11 में यहां पर ओपनिंग जोड़ी की बात करें तो ओपनिंग जोड़ी में यहां पर टीम इंडिया के कप्तान Shubhman Gill के साथ में भारतीय टीम में डेब्यू कर रहे अभिषेक शर्मा खेलते हुए दिखाई देने वाले हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि अभिषेक शर्मा ने 2024 के T20 वर्ल्ड कप में सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ से खेलते हुए काफ़ी कमाल का प्रदर्शन किया था और हैदराबाद की टीम के लिए ओपनिंग करते हुए बेहतरीन शुरुआत दी थी। इसलिए दोस्तों, टीम इंडिया के कप्तान Shubhman Gill ने जिम्बाब्वे के खिलाफ डेब्यू कर रहे अभिषेक शर्मा को भारतीय टीम में ओपनर के रूप में चुना है और अभिषेक शर्मा पहले T20 मुकाबले में टीम इंडिया की ओपनिंग करते हुए नजर आने वाले हैं। वहीं पर दोस्तों, अगर बात करें Shubhman Gill की तो Shubhman Gill T20 और वनडे फॉर्मेट के काफ़ी बेहतरीन बल्लेबाज हैं। हालांकि Shubhman Gill को 2024 के T20 वर्ल्ड कप में शामिल नहीं किया गया था, लेकिन दोस्तों Shubhman Gill T20 फॉर्मेट के काफ़ी बेहतरीन कप्तान हैं और काफ़ी बेहतरीन बल्लेबाजी भी करते हैं। Shubhman Gill ने 2024 के आईपीएल में गुजरात टाइटंस की तरफ से कप्तानी करी थी। इसीलिए दोस्तों बीसीसीआई ने जिम्बाब्वे दौरे पर T20 सीरीज के लिए Shubhman Gill को भारतीय टीम का कप्तान बना दिया है और अब पूरी T20 सीरीज में Shubhman Gill टीम इंडिया की कप्तानी करते हुए नजर आने वाले हैं। वहीं पर दोस्तों अगर बात करें तीसरे नंबर की तो तीसरे नंबर पर टीम इंडिया के शानदार बल्लेबाज ऋतुराज गायकवाड़ भारतीय टीम की Playing 11 में खेलते हुए नजर आने वाले हैं।
ऋतुराज गायकवाड़ को इससे पहले भी भारतीय टीम की Playing 11 में कई मुकाबलों में खेलने का मौका मिला, जहां पर ऋतुराज गायकवाड़ ने टीम इंडिया के लिए कमाल का प्रदर्शन किया। और आईपीएल में ऋतुराज गायकवाड़ चेन्नई सुपर किंग्स की तरफ से खेलते हैं और चेन्नई की ओपनिंग भी करते हैं। आईपीएल में भी ऋतुराज गायकवाड़ ने कई बार काफ़ी बेहतरीन प्रदर्शन किया है और 2021 में ऋतुराज गायकवाड़ चेन्नई सुपर किंग्स की तरफ से खेलते हुए ऑरेंज कैप होल्डर भी बने थे। दोस्तों, ऋतुराज गायकवाड़ तीसरे नंबर पर टिककर बल्लेबाजी कर सकते हैं और भारतीय टीम के लिए पहले T20 मुकाबले में जीत दिलवा सकते हैं। वहीं पर दोस्तों अगर बात करें चौथे नंबर की, तो चौथे नंबर पर टीम इंडिया में एक और डेब्यू कर रहे रियान पराग खेलते हुए दिखाई देने वाले हैं। अभी तक रियान पराग ने T20 इंटरनेशनल एक भी मुकाबला नहीं खेला, लेकिन दोस्तों जिम्बाब्वे के खिलाफ रियान पराग अभिषेक शर्मा की तरह ही डेब्यू करने वाले हैं और भारतीय टीम की Playing 11 में पहले T20 मुकाबले में खेलते हुए नजर आने वाले हैं। रियान पराग ने राजस्थान रॉयल्स की तरफ से खेलते हुए आईपीएल 2024 में काफ़ी कमाल का प्रदर्शन किया था और अकेले के दम पर राजस्थान रॉयल्स की टीम को शानदार बल्लेबाजी करके कई मुकाबलों में जीत भी दिलाई थी। इसलिए दोस्तों कप्तान shubhmangill रियान पराग को एक बार फिर से टीम इंडिया की Playing 11 में खेलते हुए देखना चाहते हैं। वहीं पर दोस्तों अगर बात करें पांचवें नंबर की, तो पांचवें नंबर पर टीम इंडिया के शानदार बल्लेबाज रिंकू सिंह खेलते हुए नजर आने वाले हैं। रिंकू सिंह टीम इंडिया के काफ़ी बेहतरीन फिनिशर हैं और भारतीय टीम के लिए जब जब खेलने का मौका मिला है तब तब रिंकू सिंह ने टीम इंडिया के लिए मुकाबलों में शानदार प्रदर्शन करके और बेहतरीन फिनिश करके दिया है। रिंकू सिंह टीम इंडिया के लिए पांचवें नंबर पर खेलते हुए बेहतरीन बल्लेबाजी करके संकट के समय टीम इंडिया को बाहर निकाल सकते हैं। इसलिए दोस्तों कप्तान shubhmangill ने रिंकू सिंह को फिनिशर के रूप में पांचवें नंबर पर खेलने का मौका दिया है। और दोस्तों अगर बात करें छठवें नंबर की, तो छठवें नंबर पर यहाँ पर टीम इंडिया के विकेट कीपर बल्लेबाज ध्रुव जुरेल खेलते हुए नजर आने वाले हैं। दोस्तों आपको बता दें कि ध्रुव जुरेल भारतीय टीम के लिए शानदार प्रदर्शन कर सकते हैं, क्योंकि ध्रुव जुरेल ने राजस्थान रॉयल्स की तरफ से खेलते हुए 2024 के आईपीएल में बेहतरीन प्रदर्शन किया था। इसी के साथ में ध्रुव जुरेल बेहतरीन विकेट कीपिंग भी करते हैं। तो जिम्बाब्वे के खिलाफ पहले T20 मुकाबले में ध्रुव जुरेल बतौर विकेट कीपर बल्लेबाज खेलते हुए नजर आने वाले हैं। और दोस्तों अगर बात करें यहाँ पर सातवें नंबर की, तो सातवें नंबर पर टीम इंडिया के ऑलराउंडर वॉशिंगटन सुंदर को खेलने का मौका मिला है। वॉशिंगटन सुंदर बल्लेबाजी के साथ साथ खतरनाक गेंदबाजी भी कर सकते हैं और कई मुकाबलों में टीम इंडिया के लिए जीत दिलवा सकते हैं। वहीं पर दोस्तों अगर बात करें यहाँ पर आठवें और नौवें नंबर की, तो आठवें नंबर पर टीम इंडिया के शानदार स्पिनर रवि बिश्नोई और नौवें नंबर पर यहाँ पर आवेश खान को खेलने का मौका मिला है। रवि बिश्नोई टीम इंडिया के शानदार स्पिनर हैं और भारतीय टीम के लिए मैच जितवा सकते हैं।
आपको बता दें कि रवि बिश्नोई टी ट्वेंटी I के नंबर वन बॉलर भी रह चुके हैं। वहीं पर दोस्तों आवेश खान भी टीम इंडिया के लिए बेहतरीन प्रदर्शन करने वाले हैं। और दोस्तों अगर बात करें यहाँ पर दसवें और ग्यारहवें नंबर की, तो दसवें नंबर पर खलील अहमद और ग्यारहवें नंबर पर टीम इंडिया की Playing 11 में तुषार देश पांडे खेलते हुए नजर आने वाले हैं। इन दोनों ही खिलाड़ियों ने भी आईपीएल 2024 में अपनी अपनी टीमों के लिए खेलते हुए बेहतरीन प्रदर्शन किया था और कई मुकाबलों में जीत दिलाई थी। इसीलिए दोस्तों कप्तान Shubhman Gill ने इन दोनों ही खिलाड़ियों को जिम्बाब्वे के खिलाफ होने वाले पहले T20 मुकाबले में खेलने का मौका दिया है। तो दोस्तों अगर देखा जाए तो टीम इंडिया के युवा बल्लेबाजों और गेंदबाजों और ऑलराउंडरों से भरी ये टीम काफ़ी ज़्यादा मजबूत नज़र आ रही है। लेकिन दोस्तों आपको क्या लगता है कि जिम्बाब्वे के खिलाफ होने वाले पहले T20 मुकाबले में टीम इंडिया की युवा Playing 11 जीत पाएगी या नहीं? आप हमें कमेंट करके अपनी कीमती राय ज़रूर दीजिएगा। फिलहाल इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।